नमस्कार, TPV NEWS में आपका स्वागत है। मैं हूं अखिल जांगीड़। चलिए रुक करते खबरों की तरफ। श्रीगंगानगर जिले के श्री विजयनगर के उपखंड कार्यालय पर किसानों द्वारा प्रदर्शन किया गया। इस प्रदर्शन के लिए किसान संघ ने जनसंपर्क किया था। किसानों ने इंदिरा गांधी नहर में सिंचाई पानी की मांग को लेकर सुबह 11 बजे प्रदर्शन किया था। भारतीय किसान संघ के सदस्यों ने आसपास के क्षेत्र में जाकर लोगों से प्रदर्शन में शामिल होने की अपील भी की थी। बाड़मेर जिले के धोरीमन्ना थाना इलाके के बाड़ा बेरा गांव में जमीन विवाद में एक व्यक्ति की हत्या करने का मामला सामने आया है। पुलिस को सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची और शव को मोर्चरी में रखवाया। थानाधिकारी हरचंद राम ने बताया कि पारिवारिक कलह के चलते कलयुगी बेटे ने ही पिता की हत्या की है। पुलिस ने दो बेटों को हिरासत में लेकर पूछताछ कर रही है। उदयपुर के गोवर्धन विलास थाना इलाके में घर से लापता चल रहे एक युवक का शव कुएं में पड़ा मिला। पुलिस को शव के पास से कुएं में एक थैली से जमीन की रजिस्ट्री से जुड़े दस्तावेज भी मिले हैं, जिसके कारण परिजनों ने हत्या की आशंका जताई है। पुलिस मौत के कारणों को संदिग्ध मानते हुए जांच कर रही है। मृतक राजेश अहीर तीन दिनों से घर से गायब था। वही सुबह गोवर्धन विलास के बरोलिया महादेव मंदिर के पास एक कुएं में शव पड़ा मिला। परिजनों ने शव पर मिले घाव के निशान के आधार पर हत्या की आशंका जताई है। पुलिस ने हत्या का मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। सीकर जिले के खंडेला कस्बे में एक युवक ने दुकानदार पर गोली चला दी। गनीमत रही दोनों गोली उसके शरीर के पास से होकर गुजर गई। युवक अपने साथी के साथ बाइक पर बैठकर मौके से फरार हो गया। पुलिस सीसीटीवी फुटेज के आधार पर बदमाश की तलाश में जुटी है। पुलिस ने बताया कि हमला खंडेला कस्बे में बालाजी टेक्सटाइल के भुवनेश मोदी पर सुबह एक युवक आया और एक पर्ची दी, जिसमें 10 लाख रुपए फिरौती की मांग की गई। दुकानदार पर्ची देखकर पुलिस को बुलाने के लिए फोन करने लगा तो बदमाश ने गोली चला दी। एक गोली दुकानदार के कान के पास से, दूसरी गोली सिर के पास से होकर निकली। इतने में आसपास के दुकानदार आ गए और बदमाश भाग गए। घटना के बाद दुकान के बाहर आसपास के दुकानदारों की भीड़ लग गई। व्यापारियों ने बाजार बंद कर प्रदर्शन कर बदमाशों को पकड़ने की मांग की। सोने के आभूषणों पर हॉलमार्किंग यूनिक आईडी के खिलाफ देश भर में हॉलमार्क सेंटर संचालक हड़ताल पर रहे। राजधानी जयपुर समेत प्रदेश भर में प्रदेश के सभी 46 हॉलमार्क सेंटर बंद रहे, जिस वजह से 10,000 गहनों की हॉलमार्किंग नहीं हो सकी। प्रदेश भर में 100 करोड़ से अधिक का सोने के जेवरात का व्यापार प्रभावित हुआ। राजस्थान हॉलमार्किंग सेंटर एसोसिएशन के चेयरमैन उदय सोनी ने बताया कि सरकार ने बड़े औद्योगिक घरानों के दबाव में हॉलमार्किंग नीति में बदलाव कर ज्वेलरी मैन्युफैक्चरर्स को ही हॉलमार्किंग के लिए सेल्फ सर्टिफिकेट जारी करने के अधिकार दे दिए हैं, जो हॉलमार्किंग सेंटर संचालकों के साथ सरासर अन्याय है। श्रीगंगानगर के अनूपगढ़ में स्थानीय पब्लिक पार्क में सहारा इंडिया के कार्यकर्ताओं ने एक बैठक कर स्थानीय उपखंड अधिकारी विधायक संतोष बावरी और पुलिस अधीक्षक अनूपगढ़ को ज्ञापन दिया। ज्ञापन में बताया कि पिछले काफी लंबे समय से सहारा ग्रुप कंपनी से संबंधित सोसाइटी में निवेश करने वाले लोगों को अपने जमा धन का भुगतान अवधि पूरी होने के बाद भी नहीं मिला, जिससे लोगों में काफी रोष है। ज्ञापन अभिकर्ताओं ने प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री और गृह मंत्री के नाम दिया। अभिकर्ताओं ने लोगों का जमा पैसा और अभिकर्ताओं द्वारा किए गए काम का पैसा दिलवाने की मांग की।
भरतपुर जिले के कामा क्षेत्र के गांव इंद्रोली में आम रास्ते से नालियों में पानी निकासी नहीं होने की वजह से ग्रामीण परेशान हो रहे हैं। पानी निकासी न होने की वजह से रास्ते में कीचड़ भरा पड़ा है। गांव के इसी रास्ते से प्रतिदिन छोटे छोटे बच्चे स्कूल में अध्ययन करने के लिए जाते हैं। ग्राम रक्षक धर्मवीर सैनी ने बताया कि ग्रामीणों ने सरपंच को रास्ते को लेकर कई बार अवगत कराया, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं हुई। बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। आप देखते रहिए TPV NEWS.